हाई भाई लोग आज हम बात करने माले सालर मुज़क की बारे में वो भी क्या स्टार्ट में हमें दिखाया जाता है दो लड़के जो कि एक दुसरे के बहुत आच्छे दोस्ते हैं एक लड़का उसके दोस्त की जबर्दस्ती से नतुनी लेकर जा उसी वो नतुनी वापस पाने के लिए पहलवान के साथ लड़ाई करना पड़ता है पहलवान के साथ जो लट रहा होता है उसका नाम देवा होता है वो बिजली की तार को पकड लेता है और पहलवान वहीं पर बेहोश हो जाता है जब उसका दोस्त उसके च्छाती पर जोर सरमारता है तो फिर से उड़ जाता है और जिस लड़के ने उसके दोस्त की नतनी ले थी वो उसको वापस कर देता है यहाँ पर आप देख सकते हो देवा की बिजली की तार पकने वे से क्या हालत हो चुकी है और वो अपने दोस्त के लिए अपनी जान तक दे सकता है और वो दोनों वहाँ से नतनी लेकर चले जाते हैं फिर सीन सीधा शिफ्ट हो जाती है वहाँ पर एक लड़का डूर के ओपर खिल ठोकता है वो बहुत डरा हुआ होता है और कुछ गाड़ी में कुछ लोग आ जाते है और वहाँ पर कुछ देर बाद देवा का दोस्त भी आ जाता है वो अपने हाथ में से कड़ा निकाह कर एक आदमी को दे देता है वो कड़ा लेकर आदमी बहुत खुश होता है और वो कड़े की बहुत वैल्यू होती है फिर देवा उसके दोस्त को कसम देता है वो जब भी बुलाएगा वो उसके लिए हजिर हो जाएगा फिर हमें दिखाया जाता है कि देवा के घर पर एक लड़की रहने आती है जो की बहुत परेशानी में होती है उसके पीछे गुंडे लगे रहे थे उसको देवा की माँ टास्क देती है कि वह स्कूल में के बच्छों का अच्छे से पढ़ा है वरना तीन दिन के बाद वहां से वापस निकल जाए फीर हम देखते है कि के ने कोई गुंडे बाजार में चेड़ते हैं आर्मीप पर देवा आ जाता है बलकी देवा बेकर कुछने बहुरा है हाँ तक तक ने उटाता है जाते हैं जिस पर कुछ अलग तरक की सिल लगा जाती है जिसे देखकर पुलिस वाले तक डर जाते और उन गाडियों को वापस छोड़ देते हैं अब पता चलता है कि फिर स्रीन शिफ्टों करदेटील देवा कुछ गुंडों के साथ लड़ााई कर रहा हो फिर आम हमें खांसां राम का गाउं दिगाया जाता है जा है बाई इतने तो अपने इंडियन आर्मे भी में नहीं होंगे जितने इस गाउं में गुंडे है कई सालों बाद देवा का दोस्त उसको वापस लेने आता है वो उससे कहिता है क्या तुम मेरे साथ चलोगे लेकिन देवा की मा नहीं चाती थी और उनको उनकाती थी आदा फिर देवा उसके साथ चले जाता है उस गाउं में कुछ अजीब तर जहां पर पतव उड़ाए जाती है और उसको कट कर दिया जाता है जैसी हो किसी घर पर पढ़ती है वहां से एक लड़की उठा ली जाती है वहां पर अपने हीरो प्रभास की इंट्री हो जाती है वो उस लड़की के मा को सास दिलाता है और कहता है जो करना है वो तुम ही कर सकती हो वहां पर प्रभास को मारने के लिए कुछ गुंडे आ जाते है लेकिन उस गुंडों के मार देता है फिर भई, क्या यहा तो बहुत जम कर मारा-मारी चलो जाती है उस गवंचे कि सारे आवारत बहुत खुश हो जाती है हमें पता चलता है कि दिवा के मा के साथ भी कुछ आइस ही हुआ वो गुन्डों को बहुत बुरी तरकी से मारता है ये तल्वार खपागप ये भाले सपाजब वो माँ अपने लड़गी को देख कर बहुत कुछ HOTUS होती है वो उस आत्मी को बहुत बुरी तरक कैसे मार देता है और सारे बात पूरे खांसार में फैल जाती है जिससे बहुत लोग शौक हो जाते हैं देवा और उसके दोस्त वर्दा और को दरबार में लाया जाता है जहां पर उनके दोनों को सजा सुनाने वाले थे जब विश्नु का बाप तलवर लेकर मारने निकलता है तब देवा कहता है वर्दा की कोई गलती नहीं है सारी गलती मेरी है लेकिन विश्नु का बाप सुनता नहीं और वर्दा को मारने चले जाता है जैसे ही विश्नु का बाप वर्दा का कॉलर पकड़ता है देवा तब उसका हाथ काड़ डालता है और भाई क्या देवा और वर्दा के उपर फायरिंग का ओर्डर दे दिया जाता है देवा ने फिर से कहा कोई वर्दा को हाथ नहीं लगाएगा जब तक सारे गुंडे गन लोड कर रहे होते देवा को फिर से खुस्ता आ जाता है और वो विश्णु के बाप का सरूडा जालता है सभा में बेटे सारे लोग हैरान हो जाते है और बहुत डर जाते है देवा और वर्दा को जेल में दाल दिया जाता है जहां पर देवा वर्दा से माफी मांगता है और फिर क्या भाई देवा और वर्धा को मारने के लिए उन दोनों को जेर से भाहर निकाला चाता है और वहाँ पर देवा कहता है उन गुंडु से अगर ऐसे तलवार तेश करोगे तो चमड़ी भी नहीं उदढ़ेगी और देवा गुंडु से यह कहता है जरा जम की रगड़ो जब वार हो तो हट्टी भी कट जाए महाँ पर बेटे आउरत से हो कहता है कि मेरे हाथ पर टाटो बनाओ वह और पुस्ती है कैसा टाटो बनाओ जो मेरी आखों में दिख रहा है वैसा टाटो बनाओ वह उस औरत को कहता है उस औरत को देवा के आखों में उन गुंडो की मोद दिखाई दे रही थी वह औरत वैसा ही टाटो बना थी है आप ऐसा टाटो बिल्कुल भी आपने हाथ पर मत बनाना और वर्था कुछ गुंडो से लड़ रहा होता है और वहाँ पर देवा आ जाता है कहता है भाई थोड़ी देर हो गई थोड़ा टाटो बनावा रहा था ये सीन देखकर मुझे भी लग रहा है भई आप तो वाह क्या सीन है और वहाँ देवा और वर्था में शरत लग जा दिये कुन सबसे ज़ादा जॉंबिज मारता है वर्था का एक बच्पन का सपना होता है वो खांसर पर राच करना चाहता था और ये बाद वो देवा को बता देता है खांसर के लोगं में अपने में ये दुश्मन थी और वहाँ के लोग एक जूट हो रहे थे फिर हमें शुरूती हसन को दिखाया जाता है जो कि एक आदमी की साती और वो आदमी देवा का सातीदार था वो आदमी देवा के बारे में सारी बाते शुरूती हसन को बता रहा था देवा के बारे में सारी बाते जानकर शुरूती हसन को बहुत टेंशन आ जाता है और वो उस आदमी से कच्छी देशी मांगती है यहां तो हिरो नी पूरी बेड़ी ही निकल गई फिरा में मूर के लास्ट में पता चलता है देवा और कोई नहीं शोर्यांग तबेले से बिलॉंग करता था वो ने अभी तक सालार मुवी नहीं देखी वो आभी जाकर देख ले बाय आईसी सौथ की मूवी आपको वापस कभी देखने नहीं मिलेगी और जिन लोग ने आभी तक आमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है वो जल्दी से सब्सक्राइब करतीजिए